हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे शानदार कंपनी के बारे में जिसका शेयर यहाँ पर बिलो the hundred rupees यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और कंपनी के अंदर भर भर कर पोटेंशियल और मैनेजमेंट के एक्टिविटीज़ काफ़ी कंपनी के लिए सपोर्टेबल दिखाई देते हैं एंड कंपनी उतना ही अच्छा निवेशक को रिटर्न अल्सो कमा कर दे रही है। यानी कि देखिए, कंपनी के मैनेजमेंट के एक्टिविटी भी बहुत अच्छे, कंपनी के अंदर जो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो अभी का इन्वायरमेंट है वो काफ़ी कंपनी के ग्रोथ के लिए सूटेबल दिखाई देता है। तो शेयर तो अच्छे खासे वैल्यूएशन पर है और कंपनी का बिजनेस भी डिमांडेड आपको दिखाई देगा और मैनेजमेंट भी जो अपने एक्टिविटीज़ कर रहा है वो कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ के लिए ही दिखाई देते हैं। तो क्या-क्या हो रहा है और किस तरीके से हमें ऐसे कंपनी पर नज़र रखनी चाहिए जो काफ़ी अच्छी और कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग दिखाई देती है। वीडियो को पूरा देखना और उसके बाद में आप फर्दर स्टडी कर कर काफ़ी अच्छे से कंपनी के अंदर निवेश करने के बारे में डिसीजन ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम दोस्तों जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका शेयर यहाँ पर लगभग हंड्रेड रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है और पिछले काफ़ी समय से ये स्टॉक अच्छे खासे यहाँ पर तेज़ी में दिखाई दे रहा है। पाँच दिनों के अंदर 19 परसेंट और पिछले एक महीने में 30 परसेंट के करीब का रिटर्न इस स्टॉक के अंदर जनरेट हुआ है। ऐसा नहीं कि दोस्तों मौका हाथ से गया है, कंपनी में और बहुत पोटेंशियल है। पिछले पाँच सालों से भी इस स्टॉक ने कोई जितनी ग्रोथ दिखानी चाहिए, जैसे कि स्मॉल कैप की कंपनी है तो उतना और भी रिटर्न इसने कमा कर नहीं दिया। अभी इसके अंदर बहुत पोटेंशियल और दिखाई देता है। अगर मैं जैसे कि आपको इसका पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि कंपनी किस सिचुएशन में है। आप यहाँ पर 2019 से देख सकते हैं, ये शेयर 38 से 2000 यहाँ पर 21 तक 88 तक चले गया। फिर उसके बाद में करेक्शन में आया स्टॉक और 48 से फिर से इसने जर्नी स्टार्ट की और आज देखिए 100 नया अपना 52 हाई इसने अचीव किया है। तो इसका मतलब यहाँ से आपको थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग या यहाँ से आपको और बड़ी तेज़ी, ये दोनों में से कोई भी चीज़ देखने को मिल सकती है। हो सके उतना आप इसके अंदर पोजीशन बनाकर बैठे हैं तो भी बढ़िया बात है, और आप बनाना चाहते तो भी आप अपनी नज़रें कंपनी के ऊपर यहाँ पर रख सकते हो। ऐसा क्या खास है कि कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम लिमिटेड इस कंपनी के अंदर इतनी बढ़िया तेज़ी आई है। आप जैसे जानते ही होंगे दोस्तों कि इस स्टॉक से रिलेटेड मैंने काफ़ी समय पहले ही डिस्कस किया था। जो लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता ही होगा। और इस कंपनी के एक्टिवनेस के पीछे यानी कि स्टॉक रिटर्न क्यों दे रहा है ये तो पता चले हमें, क्योंकि बेवजह रिटर्न कमा कर देने वाले शेयर वो ज़्यादा टाइम तक पैसा बनाकर नहीं देते हैं।
तो कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम लिमिटेड इस कंपनी में हो क्या रहा है तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम ये जो कंपनी है इसके यहाँ पर तेरह न्यू आउटलेट ओपनिंग हो रहे हैं और कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए जितना हो सके उतना कोशिश यहाँ पर कर रही है और इसके प्लान भी काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी हमें बढ़िया तरीके से कंपनी का इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रहा है। मैं आपको अभी वो प्रॉफिट वगैरह ही बताने वाला हूँ। तो इस कंपनी के बिजनेस में ऐसी कौन सी बात है और कौन से आउटलेट है, ये भी आपको सवाल होगा तो मैं वो भी बताता हूँ। देखिए, ये कंपनी सिलेंडर मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। जो एलपीजी गैस के सिलेंडर होते हैं या बहुत से अलग-अलग वैरायटी के हम कह सकते हैं कि सिलेंडर एक कंपनी बनाती है और सिलेंडर से भी बहुत अच्छी कमाई इसकी आती है। नेक्स्ट दोस्तों, एलपीजी बॉटलिंग का भी ये काम करती है और उसी के साथ पैक एलपीजी सिलेंडर भी इनके यहाँ पर सप्लाई करते हैं। ऑटो एलपीजी जो स्टेशंस है, जैसे कि पेट्रोल के स्टेशंस होते हैं, पेट्रोल पंप हम जिसे कहते हैं, वो भी जैसे अवेलेबल है, उसी तरीके से इनके गैस के पंप है, गो गैस नाम से इनके पंप है और उसी के साथ ये सिलेंडर खुद के नाम से भी बेचते हैं। जैसे कि आपने इंडियन एलपीजी जो यहाँ पर गैस का आता है, ये पूरा यहाँ पर सिलेंडर, वैसे ही इनका गो गैस का नाम का सिलेंडर है। बोले तो ये भी बिजनेस करते हैं गैस से रिलेटेड लोगों को घर घर पहुंचाने का। बात को थोड़ा अच्छे से समझना, क्योंकि बिजनेस आपको समझ में आ गया तो आपका काम बहुत ईजी होता है। अभी देखिए, ये सिलेंडर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, उसी के साथ में यहाँ पर बॉटलिंग का बिजनेस है इनका। आप यहाँ पर इसके बिजनेस के बारे में और पढ़ सकते हैं। देखिए बॉटलिंग, उसके साथ में पैक एलपीजी मार्केटिंग इनकी खुद की है। और ये देखिए ऑटो एलपीजी, ये जो भी यहाँ पर हम देखते हैं अभी बहुत से सिटीज़ के अंदर एलपीजी गैस पर ही चलने वाले, सॉरी जो उसका अलग गैस होगा, बट वो जो यहाँ पर गैस पर ही चलने वाले ऑटो बहुत आ चुके हैं मार्केट के अंदर और लगातार ये अपने आउटलेट ओपन करते ही जा रहे हैं और बहुत अच्छे से ग्रोथ इनके अंदर दिखाई देती है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है तो कंपनी के अंदर हमें शेयर होल्डिंग, अभी देखिए दोस्तों शेयर होल्डिंग में अगर आप देखेंगे ना तो इसके अंदर एक बड़ा पॉइंट दिखाई देता है, वो है जून दो हज़ार जो तेईस है, जून 2023 और मैं सितंबर 2000 आपको 23 के बारे में बताना चाहूँगा। यहाँ पर आप ज़रूर देखिए, ये जो एफ I S है उनका स्टेक बढ़ चुका है सितंबर 2023 में। और उसी के साथ आप यहाँ पर डी I S देखिए 1.23 से 1.26 किया है और दोनों भी बड़े निवेशक स्टेक बढ़ा रहे हैं।
और काफ़ी अच्छी शेयर होल्डिंग है ना। प्रमोटर का कोई यहाँ पर स्टेक हमें ऐसा नहीं दिखाई देता है कि बहुत कम है उनके पास, ऐसा बिल्कुल नहीं। और सबसे अच्छी बात है कि कंपनी के ईयरली प्रॉफिट की ग्रोथ। देखिए, पैसे कब लगाने चाहिए किसी कंपनी में, जब उसके अंदर स्ट्रेंथ हो। तो ये पिछले कुछ आप ईयर्स के प्रॉफिट देखिए, ईयरली बेसिस पर काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। और उसी के साथ ये भी चीज़ को देखिए दोस्तों, अर्निंग पर शेयर ये भी देखिए 1.74 से बढ़कर 3.16, फिर वो 3.26, 4.06, ये इम्प्रूवमेंट होती है और ये चीज़ें मिस मत करना, देखना चाहिए। और आप चाहे तो सेल्स भी देख लेना, सेल्स भी आउटस्टैंडिंग लेवल से कंपनी के अंदर हमें बढ़ते हुए नज़र आ रही है। कुछ लोग इन्फॉर्मेशन देखने के लिए वक्त नहीं दे पाते हैं, तो मुझे लगता है दोस्तों वो एसआईपी करना ही उनके लिए ठीक है। अगर आप पाँच दस मिनट लेकर अपना देकर सॉरी नॉलेज नहीं ले सकते हैं तो आपको किस तरीके से रिटर्न एक्सपेक्ट यहाँ पर कर सकते हो आप, आपको देखना पड़ेगा, जानकारी लेना पड़ेगी। और एक बड़ी बात यहाँ पर थोड़ा आप देखेंगे तो क्वार्टरली रिजल्ट में भी कंपनी ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया। थोड़े सितंबर के जो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सेल्स के नंबर जो क्वार्टरली है वो उतने इम्प्रूवमेंट वाले नहीं रहे, बट फ्लैट रिजल्ट यहाँ पर दिखाई दिए। बट ईयरली कंपनी आगे बढ़ रही है, ये आप देख सकते हैं। और कंपनी का जैसे रिटर्न जो यहाँ पर है नेट जो हम देखेंगे अच्छा खासा रिटर्न कमा कर तो दिया, और उसी के साथ जो यहाँ पर कंपनी ग्रोथ दिखा रही है प्रॉफिट के पिछले पाँच सालों से 28% सी ए जार है। और यहाँ पर हम जैसे कि कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम लिमिटेड की बात करें तो ये स्टॉक जो यहाँ पर वैल्यूएशन रखता है अपने मार्केट कैपिटलाइजेशन का, वो है देखिए 2874 करोड़ का। और ये कंपनी का पी रेशियो चल रहा है 25 पर, और रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है ये अच्छे लेवल पर है, एक मॉडरेट और ठीक ठाक लेवल पर। तो इस तरीके से बिजनेस है। आप यहाँ पर चाहे तो और बढ़िया तरीके से इनके बिजनेस को स्टडी कर सकते हैं। और थोड़ा मैं बिजनेस आपको और अच्छे से बताने की कोशिश करता हूँ। ये जो अपने बिजनेसेस करते हैं उसके अंदर कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी, वेस्ट बंगाल ऐसे सभी स्टेट आते हैं जो ऑटो एलपीजी के सेगमेंट में इनका बिजनेस फैला हुआ है। नेक्स्ट अगर एलपीजी रिटेल सेगमेंट की पैक एलपीजी की बात करें तो वो भी इनके पास काफ़ी बड़े कस्टमर्स अवेलेबल है जिससे ये कमाई कर लेते हैं। बॉटलिंग डिवीजन में इनके क्लाइंट देखिए दोस्तों कौन है, Bharat petroleum corporation limited, Hindustan petroleum corporation limited, Indian oil corporation limited, Reliance industry, ये सभी बड़े से बड़े कंपनीज इनके क्लाइंट है। और गो गैस नाम से इनका ब्रांड है, मैंने वो पहले ही बताया आपको। सिलेंडर डिवीजन के अंदर भी बहुत अच्छे क्लाइंट है और कैपेसिटी भी ज़बरदस्त है इनके पास मैन्युफैक्चरिंग की।
तो यहाँ पर सीएनजीसी डिवीजन में भी ये काम कर रहे हैं, गेल गैस के लिमिटेड के साथ इन्होंने एग्रीमेंट किया है, ये भी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और नए अपने यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग को, कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए भी बहुत काम कर रहे हैं और आपकी नज़रें कंपनी पर रहनी चाहिए। मार्केट प्लेस में भी इसने बहुत अच्छा अपना वेटेज किया है और इनके क्लाइंट भी स्ट्रांग रहने के वजह से इनको यहाँ पर बेनिफिट तो मिलेगा ही। तो I hope आप समझ पा रहे हो इस कंपनी के अंदर के स्ट्रेंथ के बारे में, और इसके शेयर थोड़े गिरवी भी है, वो भी आपको बताना ज़रूरी है। तो इस तरीके से कंपनी के डिटेल्स है और कंपनी ने बड़ा कैपेक्स भी लाया है अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए। दोस्तों छोटा शेयर है, इसका मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी में एक्टिविटी नहीं है, बहुत कुछ हो रहा है, कंपनी बहुत कुछ कर रही है, सिर्फ आप किस तरीके से निवेश करते हो उस पर डिपेंड है। आप बिजनेस पर दाव लगा रहे हैं तो उस हिसाब से पैसा मिलेगा, आप सिर्फ यहाँ पर प्राइस एक्शन देख रहे हो तो आप उस तरीके से पैसा कमाएंगे। तो आपकी मर्ज़ी जैसे रहे वैसा आपको ठीक लगे वैसा डिसीजन लेना। Thank you so much.